पिछले क्लास में हम पढ़े थे कि अपर्णा को बैंक में काम करते हुए साल भर हो गया और अब क्या है, एक साल के बाद उन्हें एलटीसी मिलती है तो उन लोग कहीं घूमने जाने का प्रोग्राम करते हैं। तो माताजी की इच्छा थी कि वे जगन्नाथपुरी जाए, वे टिकट भी काटते हैं और वह कुछ रुपए एडवांस लेती है। पर जिस दिन उन्हें जाना था, निकलना था, उसी दिन उनके पिताजी के दिल में काफ़ी ज़ोर दर्द उठता है और जिसके कारण उनका जाना कैंसिल हो जाता है और वे पहुँच जाते हैं सीधा अस्पताल। अब वह यद्यपि वह क्या है, फ़ोन करके आ, मिस्टर खन्ना को वह बता देती है आ, पर आ, वे लोग बदला लेना चाहते थे और वह जब दस दिन बाद वह बैंक आती है तो उन लोग साफ इनकार कर देते हैं। वहाँ पे चपरासी उसके हाथ में चिट्ठी पकड़ा देते हैं, उसके ऊपर चोरी का इल्ज़ाम लगाया जाता है। तब वह कहती है कि वह तो खुद खन्ना साहब को फ़ोन करके बताई थी कि आ, किसी कारणवश मतलब पिताजी की तबीयत खराब, इस कारण उन लोग घूमने नहीं जा रहे हैं, वो छुट्टी मतलब वह जब लौटेगी तो क्या है एलटीसी का पैसा लौटा देगी। पर यहाँ पर सन खन्ना साहब साफ मुकरार जाते हैं और उसके हाथ में क्या है, एक चिट्ठी रजिस्ट्री थमा देते हैं। अब उन लोग तब क्या करते हैं, वह घर आकर जब सारा हाल सुनाती है तो पिताजी कहते हैं तो चिंता मत कर, सत्य की अवश्य जीत होती है। और फिर उन लोग क्या है आ, कानपुर जाते हैं वहाँ के अधिकारी से मिलने के लिए। तो वहाँ पे संबंधित अधिकारी से मिलने के लिए भाई नौकरी का सवाल है, इज्जत का सवाल है, इस प्रकार झूठा इल्ज़ाम लगाया गया है, चोरी का इल्ज़ाम लगाया गया है, इसलिए वे वहाँ जाते हैं। पर वहाँ पर भी क्या है, अधिकारी जो थे वहाँ पर नहीं थे, तो नीचे तबके के जो अधिकारी हैं उनसे मिलने की कोशिश करती है। पर चपरासी यही कहते हैं एक एक करके ही अंदर जा या जा सकता है। उसके आगे हम पढ़ेंगे, पेज नंबर सेवेंटी फोर खोलिए। ऑर्डर नहीं, एक बार मैं में खाली एक जन जाएगा। तो चपरासी क्या कहता है, ये ऑर्डर नहीं है, एक एक करके ही अंदर जाएगा, एक साथ दो नहीं जा सकते अंदर। पिताजी को बाहर ठहरने को कह अपर्णा अंदर गई। कनिष्ठ अधिकारी वरिष्ठ अधिकारी की अकड़ से बैठा, अपने कान फोन में और आंख फाइल में लगाया था। तो फाइल देखने लगते हैं। उसने अपर्णा के अंदर आने का कोई नोटिस नहीं लिया और बड़ी देर तक फोन पर केवल ओ ओ आ ए जैसे स्वर में बोलता रहा। तो यहाँ पे अपर्णा जो आई है उस पर थोड़ा भी गुरुत्व नहीं देता है अधिकारी और वह फोन में ही व्यस्त रहता है। थककर अपर्णा सामने पड़ी कुर्सी पर बैठ गई। जब देखा कि अधिकारी कोई बात नहीं सुन रहा है, ध्यान नहीं दे रहा है, तो वो क्या करती, सामने रखी कुर्सी पर बैठ जाती है। फोन रखते ही उसने अपर्णा की ओर इतने रूखे सरसरी ढंग से देखा कि वह अटपटाकर खड़ी हो गई और न चाहते हुए भी उसने अपनी बात में सर सर कहना शुरू कर दिया।
एक डेढ़ मिनट उस अधिकारी ने अपर्णा की बात ध्यान से सुनी, फिर निरपेक्ष भाव से कहा, अब आप क्या चाहती हैं? सारी बात घटना सुनने के बाद अधिकारी पूछते हैं, क्या आप चाहती क्या हैं? तब वह कहती है, मैं चाहती हूँ कि मेरे स्पष्टीकरण पर आप ध्यान दें और मेरी विश्वसनीयता पर संदेह न किया जाए। मेरे ऊपर संदेह किया जा रहा है, मेरे विश्वास को तोड़ा जा रहा है, तो इसको, इसका आप कोई सल्यूशन निकालें। स्पष्टीकरण की पुष्टि करना हमारा फर्ज होगा। शाखा प्रबंधक और उसके सहयोगी की रिपोर्ट पर आपके विरुद्ध जांच की कार्रवाई तो करनी ही पड़ेगी। तो कहते हैं ठीक है, आपके ऊपर जांच की जाएगी। शाखा प्रबंधक क्या कहते हैं, बैंक, बैंक के जो मैनेजर हैं उनसे भी बातें की जाएगी। जब उन्होंने इस प्रकार का रिपोर्ट दिया है तो सब ज़रूर क्या है जानकारी ली जाएगी और फिर जांच भी चलेगी। यह सरासर अन्याय है। मैंने अभी अर्ज किया कि वे पैसे मैंने एडवांस बिल के अगेंस्ट लिए थे। छुट्टी के बाद में वह धनराशि तुरंत लौटाने ही आई थी। तो अपर्णा क्या कहती, वह तो पैसे लौटाने ही आई थी। आपने अपनी यात्रा रद्द करने की कोई सूचना अपने कार्यालय को नहीं दी। नंबर एक, तो अधिकारी कहते एक तो तुमने आपको क्या है इन्फॉर्म करना चाहिए था कि आपने आपका जो जाना है टूर कैंसिल हो गया है, आपने इन्फॉर्म नहीं किया। आपके बिल पर कहीं भी एडवांस बिल जैसा शब्द नहीं लिखा हुआ है, फिर कहीं भी लिखा बिल में क्या है जो एडवांस आपने रुपया लिया उसका कोई आ, कहीं कोई नोटिस नहीं है। नंबर दो, और आपके पास अपनी भेजी गई सूचना का कोई लिखित सबूत नहीं है, और आपके पास कोई लिखित सबूत नहीं है कि आपने एडवांस लिया या रिटर्न करने जा रहे हैं या आपने मतलब उन्हें मैसेज किया है कि आप नहीं जा पाए इसलिए रुपए लौटा रहे हैं, तो ऐसा कोई भी रिटर्न डॉक्यूमेंट नहीं है। फिर हम कैसे माने कि आप संदेह से परे हैं? तो चूंकि कोई रिटर्न डॉक्यूमेंट नहीं है तो वहाँ पे क्या है, लोग आपके ऊपर संदेह करेंगे, उसके खिलाफ आपको कोई डॉक्यूमेंट दिखाना है जिससे आपके ऊपर संदेह ना किया जाए। आप अपने विवेक से न्याय करें, क्या आपको मैं इस बेईमान लड़की मालूम होती हूँ? तो अपर्णा कहती क्या मुझे देखकर लगता है कि मैं बेईमान हूँ? मैं कभी भी बेईमान जैसी काम नहीं कर सकती। व्यक्तिगत प्रतिक्रिया का दफ्तर के रूटीन में कोई अर्थ नहीं होता। फिर इधर हमारे यहाँ नए आए जूनियर्स में इतनी अजीब तत्व घुस गए हैं कि इनकी पड़ताल होना ज़रूरी है, अब जा सकती हैं। तो अधिकारी भी क्या कहते हैं कि इसके ऊपर ज़रूर जांच होगी, आप अभी जाइए। पर सर आप अपना समय बर्बाद कर रही हैं। अधिकारी ने घंटी बजा दी। अधिकारी ने कहा यहाँ पर आकर अपना समय बर्बाद कर रही हैं, आप यहाँ से जा सकती हैं। अपर्णा बौखलाई सी चपरासी के पीछे पीछे बाहर आई। एकदम गुस्सा हो जाती है, उसका इंसल्ट हो रहा है। उसके पिता डीलिंग क्लर्क के सामने पड़ी कुर्सी पर बैठे हुए थे। क्लर्क के मुंह में ठूस ठूस पान भरा था और वह बड़े गौर से अपने चश्मे में से ही अपर्णा को देख रहा था।
चलो, अपर्णा ने बिना उससे बात किए पिता से कहा। अब क्या है, वो पिताजी से कहती है। क्लर्क ने गुस्से में मुँह का पान लहू लुहान कर लिया। वो इतना पान चबा रहा था तो वह क्लर्क को तो कुछ नहीं कहती, वो अपने पिताजी से ही कहती है। उसे केस का पता था। अब अपर्णा का जो केस का मामला है वो पूरे दफ्तर में फैल गया था। उसे लगा गले तक मुसीबत में फंसी है लड़की, पर अकड़ तो देखो, कहती है क्या कि इतनी फंसी हुई लड़की है पर लड़की का अकड़ तो देखो कितनी ज्यादा करती है। डीलिंग क्लर्क से बात करते हेठी होती है। क्या है, अपना नतमस्तक नहीं करती, एकदम एकदम सीधे सामने सीधी खड़ी होकर बातें कर रही है, बिल्कुल भी शर्म नहीं है, बेशर्म। मतलब कहने का अर्थ है कि चोरी करती है, ऊपर से सर उठाकर कहती है कि मैंने चोरी नहीं की। दर्जनों केस उसकी मेहरबानी से इसी दफ्तर की अलमारियों में दफन हुए पड़े हैं। उसने सोचा था लड़की आकर उससे ठीक से मुलाकात करेगी, तो उसे लगा कि लड़की है, आएगी, बहुत सॉफ्टली बातें करेगी, नतमस्तक होकर बातें करेगी, सर सर जी कहेगी, <coughs> पर ऐसा कुछ भी नहीं होता। थ्रू प्रॉपर चैनल अंदर जाएगी और आइंदा इस मनहूस बूढ़े को लाकर इसके सामने न बैठाना बैठाने की समझदारी दिखाएगी, तो वह मामला दबवा देगा। अभी जांच की कार्रवाई का कागज डिस्पैच नहीं हुआ था, पर उस इसके तो मिजाज सातवें आसमान पर अटके हुए थे। तो यहाँ पे जो अधिकारी हैं वह सोचते हैं कि पता नहीं किस प्रकार की लड़की है, ठीक है, अभी तक जो है उसका केस शुरू भी नहीं हुआ और यहाँ पे इतनी अकड़। उसके चले जाने के बाद उसने अपने चपरासी, मतलब अपर्णा के चले जाने के बाद क्या उसने अपने चपरासी जो उसका परम दाता जो है, परमाश दाता भी था, से कहा, इसी तरह यह अपने पिताजी के साथ आते रहेगी तो दसियों सालों इक्यानवरी चलवाऊंगा, इंक्वायरी चलाऊंगा, रोना दे तो कहना। अगर इसी प्रकार पिताजी के साथ आती रहेगी ना तो क्या उसके पीछे मैं इंक्वायरी चला दूंगा और कभी भी मतलब साल बीत जाएंगे, दस साल बीत जाएंगे, पर इसका कोई आ, फैसला नहीं होगा उस केस का। चपरासी खैनी के लिए श्रीवास्तव का मोहताज रहता था। उसकी किस बात से असहमत होना उसे कभी ठीक न लगता। उसने सिर हिलाया। अगला पूरा हफ्ता भाग दौड़ में बीता। हालांकि वह नहीं नहीं थी, मतलब यहाँ पे अपर्णा नहीं थी, हर रोज क्या है वह दफ्तर में आती थी आ, बातें करने के लिए, अपने केस के मामले में बातें करती थी। सहयोगी जो है उससे हमदर्दी रखते थे। जिसने जिस मददगार का नाम बताया वह वहाँ दौड़ी, जिसने जिसके साथ मिलने के लिए कहा वह वहीं दौड़ी चली जाती थी। लखनऊ और कानपुर उसके लिए कटरा और मनफोरगन बन गए।
कभी भी किसी सूचना पर बिना रेल आरक्षण के वह सफ़र पर चल देती। घिस के पिच भरे डिब्बों में बोरे पर बैठे खड़े हो लटक कर कई बार तो क्या है वो विदाउट रिजर्वेशन वह जाती थी। खड़ी मतलब क्या है जनरल कंपार्टमेंट में जाती थी, इतना भीड़ रहता था, खड़े खड़े चले जाती थी क्योंकि इसके पीछे केस के पीछे काफ़ी पैसे निकल जा रहे थे। अधिकतर संबंधित व्यक्ति से मुलाकात ही ना होती थी। वह जाती थी, दफ्तर जाती थी मिलने के लिए, पर शायद अधिकारी लोगों के साथ मुलाकात नहीं होती थी। वह अपनी व्यस्तता बताकर दो दिन बाद का वक्त देता, कहते अगर होते भी तो ठीक है, दो दिन बाद आइए, आज नहीं होगा, इस प्रकार की बातें करते थे। अनजान शहर में कहीं भी टिकना उसे निरापद ना लगता। मजबूरन वह वापस आकर दो दिन बाद फिर दौड़ लगाती। फिर क्या करते, जैसे उसे कहा जाता था वो फिर क्या है, दो दिन बाद फिर से दफ्तर में जाती, दो दिन बाद फिर उन लोग टाल देते कि हाँ दो दिन बाद आइए। इस प्रकार हमेशा दफ्तर के चक्कर चलाती ही रहती थी। माँ और पिता लाचार उसे देखते, उन्हें लगता उनकी अप्पी अप्पी वाकई बड़ी हो गई है, मतलब उनकी बेटी कितनी बड़ी हो गई है, खुद ही सारा काम संभाल रही है, अब उसकी मुश्किलों का हल वे नहीं निकाल सकेंगे। जांच तो जो है वह बैठ चुकी थी, फाइल जो है वह मोटी होती जा रही थी और अपर्णा जो है वह दुबली होती जा रही थी। इतना जर्नी, अप डाउन, चिंता, तरह तरह की परेशानियां, इससे क्या है अपर्णा जो है वह दुबली होती जा रही थी। क्षेत्रीय कार्यालय के एक अधिकारी, क्षेत्रीय कार्यालय का अधिकारी का नाम था प्रीतम सिंह, अंडरलाइन कर लो। यूनियन के प्रतिनिधि समीर सक्सेना, तो प्रीतम सिंह और समीर सक्सेना में अंडरलाइन कर लो, और एक अन्य अधिकारी जांच समिति में शामिल थे। उसी दफ्तर में जहां अपर्णा एक अधिकारी की हैसियत से जाती रही, अब एक अभियुक्त की तरह आती और शाखा प्रबंधक के कमरे के बाहर पड़ी कुर्सी पर बैठी रहती, फाइल गोद में रखे और आंखें दीवार पर टिकाए। तो वह अब क्या है, रोज जाती और वहाँ ही पर जो क्षेत्रीय कार्यालय के अधिकारी थे प्रीतम सिंह और क्या नाम बताया था समीर सक्सेना, उनसे मिलती और अपने अपना उनका जो फाइल चल रहा था उसके बारे में बातें करती। तो आशा करते हैं यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।